दोस्तों कैसे हैं आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे और अपना बेहधी खयार लख रहे होंगे आज के इस बहुत छोटे से वीडियो में आप कुछ most important corrections जिनें कहते हैं syntax के examples प्रिपेर करेंगे आईए start करते हैं फिजिक्स आर एन इंट्रेस्टिंग सब्जेक्ट फिजिक्स एक सब्जेक्ट है जो singular नमबर यानि की एक बच्चन है तो इसका correction होगा physics is आर नहीं एन इंट्रेस्टिंग सब्जेक्ट नमबर टू इधर ही शुद इट मैंगो और एपल इसको जब हम करेंगे तो लिखेंगे he should eat इधर मैंगो और एपल तो इधर और या नीदर नौर का प्रियोग दोनों object से पहले होता है जिसमें हम comparison कर रहे होते हैं नमबर थर्ड है please give me a 10 rupees note correction होगा please give me a 10 rupee note जब नमबर होते हैं 10, 20, 100 उनके साथ rupees नहीं रुपी आता है next है mohan is a miser man correction होगा mohan is a miser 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 का मतलब भी है conjuice व्यक्ति तो इसमें अलग से man या woman लगाने की ज़रूरत नहीं है next है the news of the war are good today धियान रखेंगे news हमेशा similar number होता है तो news of the war is good today next है the news are true same है the news is true next है I saw three dears in the forest धियान रखेंगे deer sheep इन सब में singular और पिलर दोनों में deer या sheep का use होता है तो correction होगा I saw three deer in the forest next होगा 10 sheep are grazing in the field जैसा कि मैंने अभी आपको बताया यहाँ भी 10 sheep होगा sheep's नहीं are grazing in the field next है my trousers are dirty धियान देंगे trouser कभी नहीं होता trousers होता है तो my trousers are dirty next है he needs a pair of spectacle ऐसे ही spectacle भी plural में use होता है तो he needs a pair of spectacles उसे एक जोड़ी चश्मे की जरूरत है यानि कि वो चश्मा जिसमें दो लेंस लगें तो यह बन जाता है plural number so friends वीडियो अच्छे लगा तो like करें, share करें, subscribe करें, bye